गाइस, क्या आपने कभी ऐसी तितली को देखा है जो पेड़ से गिरे हुए सूखे पत्ते की तरह दिखाई देती हो? और क्या आपने कभी ऐसी मछली को देखा है जो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होती है और वो मिट्टी में ऐसे छुप जाती है जैसे उसको देखना बिल्कुल नामुमकिन होता है? तो गाइस, आज की मैं इस वीडियो में आपको दुनिया के ऐसे 10 Invisible Animals के बारे में बताऊंगा जिसके बारे में आपने पहले कभी नहीं सुना होगा। अस्सलाम वालेकुम guys, welcome to my YouTube channel. आज हम देखेंगे top 10 invisible animals in the world. Number 10, European eel. European eel eels की एक किस्म है जो तीन इशारिया पाँच फुट तक लंबी होती है और ये इस तरह का जानवर है, जब ये घास में या पानी में छुप जाए तो आसानी से नज़र नहीं आता और बदकिस्मती से ओवर फिशिंग की वजह से इसकी तादाद बहुत कम रह गई है। Number 9, chameleon. Chameleon ऐसा जानवर है जो आसानी से अपना रंग बदल सकता है। ये जानवर ना सिर्फ अपनी जान बचाने के लिए रंग बदलता है, बल्कि ये कम्युनिकेशन और क्लाइमेट चेंज के अकॉर्डिंग अपना रंग बदलता है। ये अपना रंग बदलने की वजह से कई चीज़ों में इस तरह छुप जाता है कि वो आसानी से नज़र ही नहीं आता। यही वजह है कि इसको Invisible Animal भी कहा जाता है। Number 8, barreleye fish. Barreleye fish की पूरी बॉडी आम फिश की तरह होती है, मगर इस मछली का सर बाकी तमाम मछलियों से अलग होता है। इसके सर में मौजूद अज़ा बाहर आराम से नज़र आते हैं, क्योंकि इस मछली का सर कम्प्लीटली ट्रांसपेरेंट होता है और ये किसी भी जगह आसानी से छुप जाते हैं। ये मछली समुद्रों की गहराई में रहती है और इसको आसानी से देख पाना बहुत ही मुश्किल है। Number 7, sea horse. Sea horse, जिसको हम दरियाई घोड़ा भी कहते हैं, इसका साइंटिफिक नेम हिप्पोकैम्पस है, जिसमें हिप्पो का मतलब हॉर्स और कैंपस का मतलब सी है। इसी वजह से इसे दरियाई घोड़ा भी कहते हैं। ये ख़ुद को छुपाने में इस कदर माहिर होते हैं कि आसानी से किसी को भी नज़र नहीं आते। यही वजह है कि इनको इनविजिबल कहा जाता है। Number 6, cassidinae. Cassidinae को टोर्टोइज शेल बीटल भी कहा जाता है। ये बीटल कम्प्लीटली तौर पर ट्रांसपेरेंट नहीं है, मगर ये ख़ुद को इस तरह छुपा सकता है कि ये बिल्कुल इनविजिबल लगे। यही वजह है कि ये Invisible Animals की लिस्ट में आता है। Number 5, sea angel. Sea angel का साइंटिफिक नेम गिम्नोसोमाटा है। ये स्विमिंग सी स्लग्स की एक किस्म है। इसको ये खूबसूरत नेम इसकी खूबसूरती की वजह से नहीं, बल्कि इसके कम्प्लीटली ट्रांसपेरेंट होने की वजह से दिया गया है। ये कम्प्लीटली ट्रांसपेरेंट है जो पानी में बिल्कुल भी किसी को नज़र नहीं आता। यही वजह है कि इनको Invisible Animals में शामिल किया गया है। Number 4, jellyfish. Jellyfish का ताल्लुक जाइलम साइंडेरिया से है और जाइलम साइंडेरिया के बहुत से जानवर ट्रांसपेरेंट हैं।
जिसमें से jellyfish एक most well known transparent animal है, जो कि आसानी से पानी में छुप सकता है और ख़ुद को इनविजिबल साबित कर सकता है। Number three glasswing butterfly. Glasswing butterfly के आउटलाइन में अगर ये लाइंस मौजूद ना होती तो इनको देखना तकरीबन नामुमकिन हो जाता। इन तितलियों के पर मुकम्मल तौर पर ट्रांसपेरेंट होते हैं, जिनके आर पार आसानी से देखा जा सकता है। और ये आउटलाइन होने के बावजूद भी ख़ुद को इस तरह इनविजिबल करते हैं कि आम इंसान को दिखाई नहीं देते। Number two glass squid. दुनिया में ग्लास स्क्विड की तकरीबन साठ से ज़्यादा स्पीशीज़ मौजूद हैं, जिनमें से बहुत सारी ट्रांसपेरेंट हैं जो ख़ुद को इनविजिबल कर लेती हैं। इनको कोकेटो स्क्विड भी कहा जाता है। ये फुली तौर पर ट्रांसपेरेंट होते हैं और ख़ुद को इस कदर छुपा लेते हैं कि किसी को भी आसानी से नज़र नहीं आते। Number one ghost shrimp. Ghost shrimp एक आला और उम्दा स्पीशी है जो नदी, तालाब और झीलों में पाई जाती है। ghost shrimp को ग्लास श्रिम्प भी कहा जाता है और ये स्पीशी फुली तौर पर ट्रांसपेरेंट होती है। इस स्पीशी को इनविजिबल तरीन स्पीशी भी कहा जाता है। ये इस कदर इनविजिबल होती है कि अगर किसी जगह छुप जाए तो आसानी से नज़र नहीं आती और ये हमारी मोस्ट Invisible Animals की लिस्ट में पहले नंबर पर आती है। आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। Thank you, अल्लाह हाफिज़।